अब अपने अक्सर देखा होगा कि हमारे विश्वर में बहुत सारे पौदे हैं और बहुत सारे हर्ब्स भी हैं कई पौदों को हम हर्ब्स की तरह ही उसकरते हैं इसलिए आज मैं आपको बताने वाली हूँ एक ऐसी ही हर्ब के बारे में जो देखने में बिलुकुल फूल की दिखाई देती है दोस्तों आज मैं आपसे बात करने वाली हूँ जिनेरियम के बारे में जिनेरियम एक विचितल नाम है लेकिन इसकी घुजबू काफी ज्यादा स्ट्रॉंग है यह एक हर्ग होती है जिसे आप खाने के अंदर भी प्रियोग कर सकते हैं और अपने मसाले के प्रियोग कर सकते हैं दोस्तों जिनेरियम के बहुत सारे फायदे होते हैं अगर आपकी प्रोतिरोधक शमता अच्छी नहीं है आप बार बार बिमार पड़ जाते हैं तो आप जिनेरियम का इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आपको हमेशा जवाब बने रहना है तो जिनेरियम को पीस कर उसे दूद के साथ मिलाकर पेस्ट बनाकर चहरे पर लगाने से जुर्यां आपके चहरे पर सालों साल तक दस्तक नहीं देती है और तीस या चालिस के उम्र को पार करने के बाद भी आप महस 22 या 25 साल के दिखाई देती है तो दोस्तों अगर आपको हमेशा जमा दिखना है तो आप जनेरियम का इस्तमाल कर सकती है इसी के साथ साथ किसी भी प्रकार के संक्रमन को दूर करना हो या फिर अपनी शरील को मजबूत बनाना हो आप जनेरियम का इस्तमाल कर सकते हैं जनीरियम को पौधा वैसे तो काफी ठंडे एलाकों में पाया जाता है लेकिन अगर आप कोशिश करें तो ये काफी अच्छे सूपर मार्च किट्स के अंदर जहां पर हब्स अवेलेबल होती हैं वहां पर आपको अच्छे तरीके से मिल सकता है इसलिए आपको थोड़ा साइसे ढूड़ना दोग पड़ेगा सो दोस्तों जनीरियम को ढूड़े और इसे इस्तमाल करना शुरू करिए मेरी ब्यूटी और हेल्थ से रिलेटीड वीडियोस को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइप, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए